Dear students, the topic of this lecture is on corrosion. Corrosion means संक्षारण। किसी भी मेटल का, किसी एलॉय का किस तरीके से उसका क्षारण होता है, क्षरण होता है, कैसे वो खत्म हो जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? Corrosion. क्योंकि Corrosion आमतौर पर आपने आयरन का सुना है, आपने सुना है कि रस्टिंग ऑफ आयरन होता है। तो रस्ट आयरन का ही नहीं बल्कि कई सारे ऐसे मेटल्स हैं और एलॉयस हैं जिनका संक्षारण हो सकता है या Corrosion हो सकता है। तो उसी टॉपिक पर हम डिस्कस कर रहे हैं आज। तो ये Corrosion क्या है? सिंपली Corrosion क्या है? Corrosion is decaying, destruction, deterioration, eating away और डिसइंटीग्रेशन। इतने सारे शब्दों से हम Corrosion को डिफाइन कर सकते हैं। Corrosion क्या है? किसी भी मेटल, किसी भी एलॉय का खत्म होना, डीके होना, डिस्ट्रक्शन उसका टूटना, डिटोरियोरेशन उसका खराब हो जाना, ईटिंग अवे क्योंकि वो खत्म हो जाता है तो ऐसा लगेगा कि खा लिया होगा किसी ने, तो इसलिए उसको, इस प्रोसेस को हम ईटिंग अवे भी कहते हैं। और डिसइंटीग्रेशन और मेटल और एलॉय का टूट जाना, अपना उसका जो ओरिजिनल फॉर्म था उस पर नहीं रहना। लेकिन ये सिंपल डेफिनेशन नहीं है, आप ये इसमें कुछ और भी ऐड करना होगा। इसमें क्या ऐड करना होगा? Actually the process of decaying, destruction और डिटोरियोरेशन और ईटिंग अवे और डिसइंटीग्रेशन ऑफ किसका होना है? मेटल एलॉय का। किसका डिसइंटीग्रेशन होगा? मेटल एलॉय का। मेटल या एलॉय कुछ भी हो सकता है, उनका डिसइंटीग्रेशन कैसे? ऐसे ही नहीं हो जाएगा, बट किसी वजह से होगा, कोई कारण होगा उसका। अगर हम खाना खाएँगे तभी तो खाना खत्म होगा, उसको खाना खाने वाला भी चाहिए, तो मेटल को डिस्ट्रॉय करने वाला चाहिए। मेटल को डिस्ट्रॉय कौन करेगा? मेटल को डिस्ट्रॉय करेगा एक्सपोजर टू द एनवायरमेंट। कौन करेगा डिस्ट्रॉय? जब मेटल या एलॉय किसी एनवायरमेंट में एक्सपोज होंगे, अगर उसको एक पर्टिकुलर एनवायरमेंट में रख दें, वो एनवायरमेंट की वजह से कोई मेटल या कोई एलॉय का क्या हो सकता है? क्षरण हो सकता है, उसका लॉस हो सकता है, वो खत्म हो सकता है। और इस दौरान जो प्रोसेसेस होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? Through some processes. The processes are, they may be electrochemical और मे बी केमिकल रिएक्शंस। तो जो प्रोसेसेस भी होंगी, क्योंकि हम केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, इसलिए हम ये देखेंगे जब Corrosion होगा मेटल्स का या एलॉयज का, तो कोई ना कोई प्रोसेस होगी। That process may be electrochemical और मे बी केमिकल रिएक्शंस।
अब एग्जाम्पल अगर हम देखें, आमतौर पर जो एग्जाम्पल्स होते हैं, अगर हम उन एग्जाम्पल्स की ओर जाएं तो देखिए क्या क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। जो एग्जाम्पल्स हैं, they may be blackening of silver metal. देखा है आपने, जो सिल्वर मेटल है, आजकल तो फैशन है ज्वेलरी का कि जो चांदी की जो ज्वेलरी है उस वो काली लेते हैं आजकल, और that is oxidised silver. तो ब्लैकनिंग ऑफ सिल्वर मेटल वो एक तरीके का Corrosion है। रस्टिंग ऑफ आयरन, अब यहाँ पर जो सिल्वर मेटल है उसमें फायदा लेने लगे हैं, उसको कोरोड कर दे रहे हैं, उसको, उसको पहले ऑक्सीडाइज्ड कर दे रहे हैं। Then third one is rusting of copper. अब आपने देखा होगा आजकल कॉपर की बोतलें चल रही हैं, कॉपर के गिलास हैं, पहले भी चला करते थे। तो वहां पर क्या होगा, ग्रीन कलर की लेयर दिखाई देगी, तो वो क्या है, कॉपर की रस्टिंग। तो धीरे धीरे क्या होगा, जो मेटल होगा वो धीरे धीरे समय के साथ खत्म होता जाएगा। और चौथा तरीके का अगर हम देखें, जनरल जो हमने देखा है वो है अगर मैग्नीशियम या टिन को अगर क्लोरीन गैस में रख दें तो वो MgCl2 बना देगा। तो मैग्नीशियम मैग्नीशियम नहीं रहेगा, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मैग्नीशियम क्लोराइड में। तो इसलिए हम क्या कहते हैं, जो Corrosion है, Corrosion क्या है, ये एक तरीके का संक्षारण है, ये एक तरीके का क्षय है, डिसइंटीग्रेशन है, जिसमें कोई मेटल या एलॉय क्या करता है, डिसइंटीग्रेट होता है। समय के साथ वो क्या होगा, उसका क्षरण हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, Corrosion. अब आप लोग समझ गए होंगे Corrosion क्या है। अब जब हम Corrosion समझ गए हैं कि Corrosion क्या है, Corrosion जो है वो डिसइंटीग्रेशन है, डिकेइंग है, डिस्ट्रक्शन है, डिटोरियोरेशन है, ईटिंग अवे है। किसका, एलॉय का या मेटल का। कैसे, इन प्रेजेंस ऑफ एनवायरमेंट और थ्रू the chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस। तो अब हमें यह जानना है कि ऐसा क्यों होता है। तो कौन सी ऐसी थ्योरीज हैं, कौन से ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो इसके पीछे हैं। तो वो कौन सी थ्योरीज हैं जो इसके पीछे हैं। तो there are three theories, तीन मेन थ्योरीज हैं इसकी। जो पहली थ्योरी है वो देखिए क्या है, पहली थ्योरी है उसको हम कहते हैं वेट थ्योरी, इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी भी कह सकते हैं और उसको गैल्वेनिक थ्योरी भी कह सकते हैं। तो ये थ्योरी जैसे नाम से ही पता चल रहा है इसमें, अभी हम इसको डिस्कस करेंगे, इसको हम, अ, अ, ब्रीफली, इसको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। वेट मतलब गीला, मतलब जो वातावरण है वो वेट होना चाहिए, गीला होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर जो पॉसिबिलिटी होगी वो किसकी होगी, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनने की होगी या गैल्वेनिक सेल बन रहे होंगे। इसलिए ये जो थ्योरी है वो ये कहती है कि अगर एनवायरमेंट गीला होगा या वेट होगा तो फिर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का फॉर्मेशन होगा, उसके थ्रू Corrosion होगा मेटल्स का।
और ये Corrosion दो तरीके से हो सकता है। एक कि इसमें जो जब Corrosion होगा तो क्या निकले, एच टू ए गैस निकले, या फिर दूसरा जो थ्योरी है वो कह सक-, कहती है कि एब्जॉर्प्शन ऑफ ऑक्सीजन भी हो सकता है। ये दोनों थ्योरी हम डिस्कस करेंगे, अ, इस, अ, सेक्शन में, क्योंकि हम इसमें थ्योरीज ऑफ, अ, इले-, अ, ये Corrosion डिस्कस करने वाले हैं। तो ये दोनों थ्योरी हम डिस्कस करेंगे, जहाँ पर आप देखेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनेंगे छोटे-छोटे से, अ, जब Corrosion होगा। फिर दूसरा जो थ्योरी है वो है Dry theory. अगर हम Dry theory को देखें तो Dry theory को हम chemical theory भी कहते हैं। तो जैसे इसका नाम है Dry, तो Dry के लिए क्या है, Dry के लिए हमें जरूरी नहीं है कि वेट हो, मतलब Dry होना चाहिए, एनवायरमेंट Dry होगा और जो रिएक्शंस होंगी सिंपल केमिकल रिएक्शन होंगी। यहाँ पर कोई भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का फॉर्मेशन नहीं होगा, इसलिए इसको हम Dry या chemical theory कहते हैं। केमिकल रिएक्शन होंगी, इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन नहीं होंगी, बट कैसी रिएक्शंस होंगी, केमिकल रिएक्शंस। और यहाँ पर जो एनवायरमेंट होगा वो कैसा होगा, Dry होगा। अब अगर हम इसे देखें तो ये जो थ्योरी है इसके में अगर हम देखें तो ये तीन तरीके से हो सकती है। कैसे हो सकती है? एक तो यहाँ पर Corrosion बाय ऑक्सीजन हो सकता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में Corrosion हो सकता है। तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अगर Corrosion होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, ऑक्सीडेशन Corrosion. दूसरा अगर आप देखेंगे जो Corrosion होगा वो दूसरी गैसेस की प्रेजेंस में भी हो सकता है, और वो क्या होंगी, गैसें हो सकती है, एच टू एस हो सकती है, एस ओ टू हो सकती है या सी एल टू हो सकती है। और, अ, ये these are gases which are responsible for corrosion of some metals, और ये क्या होंगी, केमिकल रिएक्शंस के थ्रू होंगी सिंपल। और तीसरी तरीके की जो थ्योरी है इसमें Dry chemical theory, वो क्या हो सकता है, Corrosion जो है वो लिक्विड मेटल के थ्रू भी हो सकता है, उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं अभी। और जो तीसरी थ्योरी होती है वो थ्योरी है एसिडिक थ्योरी, एसिड थ्योरी है, जिसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर किसकी जरूरत होगी, जब Corrosion होगा तो एसिड की जरूरत होगी और कोई इलेक्ट्रोकेमिकल सेल भी नहीं बनेगा, केवल केमिकल रिएक्शंस के थ्रू Corrosion होगा। तो आप ये देख सकते हैं कि Corrosion तीन तरीके की उसकी थ्योरी दी गई है। एक है वेट थ्योरी, दूसरी है Dry theory और तीसरी है acid theory. Wet theory means electrochemical और गैल्वेनिक थ्योरी। दूसरी जो थ्योरी है वो है इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी और तीसरी थ्योरी है एसिड थ्योरी, जिसको हम अभी डिस्कस करेंगे एक वन बाय वन, एक एक करके हम उनको तीनों को डिस्कस करने वाले हैं। पहले आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है तो फिर हम आगे बढ़ेंगे और वहाँ पर हम वन बाय वन सारी थ्योरीज को डिस्कस करेंगे कि कैसे Corrosion होता है।
तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ड्राई और केमिकल थ्योरी। तो कैसे ड्राई थ्योरी और केमिकल थ्योरी, कैसे ड्राई एनवायरनमेंट में थ्रू केमिकल रिएक्शंस एक मेटल और एलॉय का क्या होता है, क्षरण होता है और Corrosion होता है, तो वो हम इस थ्योरी में पढ़ेंगे। तो अगर हम इसे देखें इस थ्योरी को, तो हम ये देखेंगे कि मेटल अगर डायरेक्ट रिएक्ट करे, किसके साथ रिएक्ट कर सकता है? देखिए ये रिएक्ट कर सकता है ऑक्सीजन के साथ, क्लोरीन के साथ, सल्फर के साथ, नाइट्रोजन के साथ या hydrogen sulphide and sometimes fumes of chemicals. तो एक मेटल और एक एलॉय किसके साथ रिएक्ट कर सकता है? It can react with a metal, it can react with different type of gases और sometimes with the fumes of chemicals. तो इसी बेसिस पर इसको तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। तीन टाइप्स हैं ड्राई सेल के भी, तीन टाइप्स हैं। एक है ऑक्सीडेशन Corrosion. एक मेथड को हम क्या कहते हैं? Oxidation corrosion. Oxidation corrosion जैसा नाम से ही है, और ऑक्सीडेशन Corrosion का मतलब है when metal reacts with oxygen. Oxidation corrosion का मतलब क्या है? देखिए ऑक्सीडेशन Corrosion पहला टाइप है, और इसका मतलब क्या है कि Corrosion क्यों हो रहा है? Corrosion हो रहा है due to reaction of oxygen with metal और एलॉय। तो ये इसलिए ये क्या कहलाता है? Oxidation corrosion. अब अगर हम देखेंगे डिफरेंट टाइप के जो मेटल्स हैं उनका क्या बिहेवियर है, तो अगर हम देखेंगे alkali metals and alkaline earth metals, ये तो रूम टेम्परेचर पर ही कोरोड हो जाते हैं। They easily react with oxygen at room temperature and except silver, gold and platinum, बाकी सारे मेटल इन तीनों को छोड़कर हाई टेम्परेचर पर कोरोड होते हैं। They can react with oxygen at high temperature. Silver, gold and platinum को छोड़कर बाकी सारे मेटल भी कोरोड हो सकते हैं, हाई टेम्परेचर पर ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे। तो अब जब ये ऑक्सीडेशन Corrosion है तो ये ऑक्सीडेशन जब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएँगे? ये बनाएँगे ऑक्साइड। ये क्या बनाएँगे? Metal form oxide layer on the surface of metal. तो मेटल क्या करेगा, जब ऑक्साइड से ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो ये मेटल ऑक्साइड बनाएगा, और मेटल ऑक्साइड की लेयर कहाँ जमा हो जाएगी? मेटल की सरफेस पर।
अब ये लेयर की चौड़ाई पर डिपेंड करता है कि इसको क्या नाम दें। अगर ये लेयर लेस देन 300 एंगस्ट्रॉम होगी इसकी विड्थ, चौड़ाई, तो ये फिल्म कहलाएगी। और अगर ये लेयर की चौड़ाई या मोटाई कह सकते हैं इसको हम, अगर ये 300 एंगस्ट्रॉम से ज्यादा है तो इसको हम कहेंगे स्केल। किसको कहेंगे? ऑक्साइड लेयर को। ऑक्साइड लेयर कहाँ बन गई है? मेटल की सरफेस पर। क्यों बनी है? क्योंकि मेटल ने किससे रिएक्शन करी? ऑक्सीजन से। तो Dry जो थ्योरी है उसको हमने तीन भागों में डिवाइड किया है। एक जहाँ पर ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा मेटल, तो उसको हमने क्या किया? ऑक्सीडेशन Corrosion कह दिया। दूसरा जहाँ पर वो दूसरे जो गैसेस हो सकती है उनसे रिएक्ट कर सकता है और क्या बना सकता है, जैसे सल्फाइड बना सकता है, क्लोराइड बना सकता है। और तीसरा जो है वो लिक्विड मेटल से भी Corrosion हो सकता है रिएक्शन के थ्रू। तो ये हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है oxidation corrosion. Oxidation corrosion means oxygen से रिएक्शन करके जो मेटल होगा it will form an oxide layer on the surface of metal. अगर हम इस ऑक्सीडेशन Corrosion की एक सिंपल सी रिएक्शन लिखना चाहें तो उसमें क्या होता होगा रिएक्शन में? एक्चुअली जब ऑक्साइड बनेगा तो होगी तो रिडॉक्स रिएक्शन, लेकिन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए मेटल है तो मेटल क्या होगा, ऑक्सीडाइज। आप रिकॉल करिए, इससे पहले हमने जो चैप्टर पढ़ा है वो है ऑक्सीडेशन रिडक्शन का चैप्टर। वहाँ पर हमने पढ़ा था कि ये जो मेटल है इसमें से अगर इलेक्ट्रॉन निकलें, इलेक्ट्रॉन का निकलना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन। या फिर इलेक्ट्रॉन इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट में इंक्रीज होना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन। तो मेटल का क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पर ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीजन जिससे ये रिएक्ट कर रहा है उसका क्या हो रहा है, रिडक्शन। तो ये क्या बना रहा है, ऑक्साइड आयन। तो मेटल यहाँ पर हमने एन को मान लिया वन, तो इस तरीके की रिएक्शन होगी कि मेटल मेटल आयन में कन्वर्ट होगा, एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और हाफ ओ टू अगर दो इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करे तो ये ऑक्साइड आयन बनाएगी। अब ये दो इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करने के लिए हमने इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया, तो फिर हमें क्या मिल गया, देखिए जो प्रोडक्ट टोटल जो रिएक्शन हमें क्या मिल गई, two M plus half O two is equal to two M plus O two minus means M two O. ये क्या बन गया, ऑक्साइड। अब ये जो ऑक्साइड है ये कहाँ पर बन जाएगा, मेटल ऑक्साइड की सरफेस पर। तो मान लीजिए ये एक मेटल है, ये एक मेटल है, ठीक है। अब ये मेटल एक्सपोज हुआ, इस मेटल का ये सरफेस है, ठीक है, ये सरफेस है, ये किससे एक्सपोज हुआ? ऑक्सीजन से। और जब ऑक्सीजन से एक्सपोज होगा तो यहाँ पर क्या बन जाएगी? एक परत बन जाएगी, परत। परत को हम क्या कह सकते हैं? इसको हम कह सकते हैं फिल्म या स्केल। अगर ये पतली होगी 300 एंगस्ट्रॉम तक, तब हम इसे फिल्म कहेंगे। अगर ये मोटी होगी greater than 300 angstrom, then it is known as scale, तब हम इसको स्केल कहेंगे। अब ये क्या बन गया? Metal oxide. तो ये जो मेटल था, ये मेटल का क्षरण हो गया, इसके टॉप पर क्षरण हो चुका है, इसका Corrosion हो गया है, क्योंकि ये टॉप पर मेटल नहीं है, इस टॉप पर क्या आ गया है? मेटल ऑक्साइड की लेयर। तो इसलिए हम इसे क्या कह रहे हैं? Oxidation corrosion. अब ये जो ऑक्साइड लेयर है, ये ऑक्साइड लेयर का अगर आप देखेंगे तो इस ये जो ऑक्साइड लेयर है ये कई बार क्या करती है, मेटल के फर्दर Corrosion को रोकती है। अब क्योंकि ये रोक भी सकती है और नहीं भी रोक सकती, ये डिपेंड करेगा कि ऑक्साइड की लेयर कैसी है। ऑक्साइड की लेयर जो है वो कई बार ऐसा होता है कि हमने घर में दरवाजा लगा दिया, अब वो दरवाजा जो है अगर कच्चा होगा तो एक आंधी आएगी और वो टूट जाएगा। दरवाजा छोड़िए, छत देख लीजिए, टीन की छत अगर हम ढंग से नहीं लगाएँगे तो वो उड़ जाएगी, और अगर हमने बढ़िया ढंग से लगाई, अगर हवा चली, आंधी चली तो वो नहीं उड़ेगी। तो ऐसा ही है यहाँ पर भी, अगर ये ऑक्साइड लेयर जो है वो अगर मजबूत बनेगी तो फिर वो प्रोटेक्ट करेगी। वो क्या करेगी? प्रोटेक्ट। अगर ये मजबूत होगी लेयर तो ये इस मेटल को बचा लेगी, प्रोटेक्शन लेयर भी बना दी इसने, इसका फर्दर Corrosion नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर ये लेयर कमजोर होगी, ऊपर ही ऊपर बनी हुई है बस, इसकी कोई मजबूती नहीं है, तो फिर ये लेयर हट जाएगी, और ये लेयर हट गई तो फिर से क्या मिल जाएगा? मेटल की सरफेस मिल जाएगी, और फिर से ऑक्सीजन उस पर रिएक्ट करेगा और फिर से क्या होगा? मेटल का क्षरण होगा। तो इसलिए जो ये मेटल की ऑक्साइड लेयर बन रही है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट कैसे देखिए, if O2 can further diffuse in the oxide layer, अगर ऑक्सीजन जो है वो फर्दर डिफ्यूज कर पाए ऑक्साइड लेयर में तो Corrosion होता रहेगा। क्यों होगा अभी हम दिखाएँगे आपको। इसलिए metal oxide play important role in corrosion process. इसलिए जो मेटल ऑक्साइड की लेयर है ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इन Corrosion process. तो नेक्स्ट में हम देखेंगे ऑक्साइड लेयर भी देखेंगे, ये भी बड़ी चमत्कारी लेयर है, ये कैसे हेल्प कर सकती है प्रोटेक्शन में या Corrosion को बढ़ाने में। तो इसको हम अभी देखते हैं किस तरीके से हेल्प करती है, या तो Corrosion को बढ़ाएगी या Corrosion को कम करेगी।
पहले तो आप ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको फिर धीरे-धीरे उसको पढ़ने में हेल्पफुल हो कि कैसे मैं समझाने वाली हूँ आपको वन बाय वन कि ये ऑक्साइड लेयर कैसे चमत्कारी है, कैसे ये अफेक्ट करती है Corrosion को और कैसे ये फर्दर प्रोटेक्ट कर सकती है, किसी भी मेटल को प्रोटेक्ट कर सकती है या Corrosion को बढ़ावा दे सकती है। दोनों काम कर सकती है, बढ़ावा भी कर दे सकती है और उसको कम भी कर सकती है। तो अब आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, अब मैं आपको फर्दर एक्सप्लेन करती हूँ वन बाय वन। अब देखिए ये जो ऑक्साइड लेयर है ये कई तरीके की बन सकती है। अब ये इस पर डिपेंड करेगा कि ऑक्साइड लेयर बनी कैसी है। तो ऑक्साइड लेयर कैसी हो सकती है? स्टेबल फिल्म हो सकती है। ये स्टेबल फिल्म कौन बनाते हैं? एल्यूमिनियम, टिन, लेड, प्लेटिनम। ये जो मेटल हैं अगर ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे तो वो जो ऑक्साइड बनाएँगे, जैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनेगा, टिन ऑक्साइड बनेगा, लेड ऑक्साइड बनेगा, प्लेटिनम ऑक्साइड बनेगा, तो ये जो ऑक्साइड्स होंगे ये कैसे होंगे? स्टेबल ऑक्साइड्स होंगे। तो ये एक बार बन गए तो बन गए, जम गए, तो वो क्या करेंगे? दे प्रिवेंट्स फर्दर Corrosion. अब वो ऊपर से उसके एक लेयर बना ले, कवच बना दिया एक मेटल के ऊपर, तो उसका फर्दर Corrosion नहीं होने देंगे। तो ये क्या कहलाती है? प्रोटेक्टिव कोटिंग। इसको हम क्या कहते हैं? Protective coating. हमने जो है वो जाड़ा हुआ तो कोट पहन लिया बाहर से, अगर कोट जो है वो बिल्कुल फिट होगा, ठीक होगा, तो वो जो है हमें प्रोटेक्ट करेगा ठंडे से। लेकिन अगर उसमें अभी आप देखेंगे, अगर उसमें कहीं पर भी एक छेद होगा या आपका बटन खुला रह जाए, तो आप ये देखेंगे कि उस पर हवा आएगी, ठंडा लगेगा। ऐसे ही यहाँ पर भी होगा, अगर स्टेबल फिल्म होगी तो वो क्या होगा? स्टेबल फिल्म होगी, कोई उसमें छेद भी नहीं है, कोई होल भी नहीं है, तो वो तो किसी को हवा को अंदर नहीं आने देगी। तो इसलिए उसने क्या किया, उसका प्रोटेक्शन कर दिया। अब फर्दर जो बचा हुआ मेटल है उसका कोई भी Corrosion नहीं होगा। अब देखिए second one is unstable film. अब क्या हो सकता है कि फिल्म कैसी बन सकती है? अनस्टेबल। अनस्टेबल मीन्स अब देखिए किस तरीके की फिल्म बन सकती है, उसको मैं आप थोड़ा, थोड़ा आपको डायग्राम दिखाती हूँ कैसी फिल्म। ये देखिए, ये एक एग्जाम्पल है इसका कि फॉर एग्जाम्पल ये गोल्ड एंड सिल्वर के केस में होता है। ये मेटल है, मेटल की सरफेस ने ऑक्सीजन से रिएक्ट किया और यहाँ पर क्या बना दिया, एक प्रोटेक्टिव लेयर बना दी ऑक्साइड की। लेकिन ये ऑक्साइड की लेयर कैसी है? अनस्टेबल है। तो ये ऑक्साइड की लेयर क्या करती है, ये फिर से टूट जाती है, अनस्टेबल टाइप की है, तो ये टूट जाएगी, ये टूट जाएगी तो फिर से किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, मेटल में और ऑक्सीजन में। तो ऐसा होता रहेगा। अब ये मेटल फिर से रिएक्ट करेगा, फिर ये बना देगा और फिर से ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, मेटल में। फिर मेटल ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा, लेयर बन जाएगी, फिर वो लेयर तो अनस्टेबल है इसलिए वो टूट जाएगी और वो टूट के फिर से क्या बना देगा, फर्दर मेटल एंड ऑक्सीजन बना देगा। तो इसलिए जो है ये जो तीन, जो प्रोसेस आपको दिख रही हैं, इसके थ्रू क्या होगा, एक्चुअली ये Corrosion को रोकेगा, it prevents Corrosion, क्योंकि ये डिकम्पोज बैक हो जाती है मेटल एंड ऑक्सीजन में। तो एक लेयर तो इस तरीके की हो सकती है। दूसरी जो लेयर है वो क्या हो सकती है, देखिए दूसरी लेयर हो सकती है, तीसरे तरीके की जो हो सकती है वो है वोलेटाइल फिल्म। अब ये फिल्म कैसी हो सकती है, फिल्म कह रही हूं तो इसका मतलब उसकी जो आ, मोटाई है वो कितनी होगी, 300 एंगस्ट्रॉम से कम होगी। वोलेटाइल, अब ये देखिए मेटल था, मेटल के ऊपर क्या बन गया, एक लेयर बन गई ऑक्साइड की, जब इसने रिएक्ट किया। ये कैसी थी, ये जो ऑक्साइड बना ये वोलेटाइल था, जैसे मोलिब्डेनम का ऑक्साइड होता है, जैसे यहाँ पर एमओ थ्री बन गया, ठीक है, मोलिब्डेनम का ऑक्साइड बना, इसकी टेंडेंसी क्या होती है, ये उड़ जाएगा, वोलेटाइल है, तो फिर से सरफेस खाली हो जाएगी। अब देखिए इतना मेटल खा लिया इसने, यहाँ पर से ऊपर की जो सरफेस है वो खाली, देखिए मेटल पतला हो गया। अब इस मेटल पर फिर से अटैक होगा ऑक्सीजन का, फिर से क्या बनेगी, एक ऑक्साइड की लेयर बनेगी, वो वोलेटाइल होगी, फिर उड़ जाएगी, फिर से वो मेटल को क्या करेगी, ईटिंग अवे कर जाएगी उसका। और इस तरीके से आप देखेंगे अगर फिल्म वोलेटाइल होगी तो process of corrosion will continue. Corrosion कैसा रहेगा, कंटिन्यू रहेगा, हमेशा चलता रहेगा। तो इसलिए जो है इस तरीके के Corrosion को कहते हैं वोलेटाइल फिल्म, और यहाँ पर जो Corrosion है वो कंटिन्यू रहेगा। नेक्स्ट टाइप का जो Corrosion है वो है, ये देखिए, पोरस फिल्म। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, पोरस फिल्म का फॉर्मेशन हो सकता है। पोरस फिल्म मतलब देखिए क्या है, आप पोरस का मतलब जानते हैं जिसमें छेद होंगे। तो जैसे ये मेटल है, ये मेटल ने रिएक्ट किया ऑक्सीजन के साथ, तो ये क्या बन गया, पोरस फिल्म बन गई। ये पोरस फिल्म ऑफ ऑक्साइड है। अब इसमें देखिए मैंने दिखाई है काले काले रंग से, ये क्रैक्स है और पोर्स बन गई है इसमें, क्योंकि ये पोरस है, छेद वाली है। तो ये छेद से क्या होगा, इन पोर्स से कौन आ सकता है, ऑक्सीजन। यहाँ इन पोर्स से कौन आ सकता है, ऑक्सीजन, और वो इस मेटल को फर्दर कोरोड कर सकता है, इसलिए मेटल ईटिंग अवे हो गई इसकी, तो मेटल क्या हो गया, कोरोड हो गया। इसलिए ये दो ऐसी फिल्म हैं जो वोलेटाइल एंड पोरस फिल्म है, इनकी वजह से जो Corrosion है वो कैसा रहता है, कंटिन्यू, कंटिन्यू रहेगा और मेटल जो है वो कोरोड हो जाएगा। लेकिन इससे पहले जो हमने दो पढ़ी थी वो दो क्या थी, वो दो थी देखिए अनस्टेबल एंड स्टेबल फिल्म। तो अनस्टेबल और स्टेबल फिल्म दोनों ही ऐसी हैं जिनकी वजह से Corrosion कंटिन्यू नहीं करेगा और वो जो मेटल है उनका Corrosion क्या हो जाएगा, बच जाएगा, नहीं होगा Corrosion।
अब जो दूसरे तरीके का जो Dry Corrosion है, जो सिंपल केमिकल रिएक्शन के थ्रू होता है, वो है corrosion by other gases. Oxygen के अलावा भी कुछ गैसेस हैं जो कि मेटल से रिएक्ट कर सकती हैं अगर एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होंगी तो। तो वो गैस कौन सी हो सकती है? Carbon dioxide, sulphur dioxide, chlorine, hydrogen sulphide, ये गैसेस ऐसी हैं जो कि रिएक्ट कर सकती हैं मेटल के साथ फर्दर। तो ये जो रिएक्शन होगी, ये रिएक्शन किस पर डिपेंड करेगी? नेचर ऑफ मेटल के ऊपर डिपेंड करेगी कि मेटल कैसा है। तो देखिए, अगर मेटल, अगर ये स्टील एलॉय, एलॉय है, ये स्टील है अगर ये, तो स्टील एच टू एस से रिएक्ट अगर करता है तो हाई टेम्परेचर पर करेगा, तो क्या करता है? स्केल फॉर्मेशन करता है। अब स्केल रिकॉल करिए, स्केल का मतलब था कि जिसकी मोटाई 300 एंगस्ट्रॉम से ज्यादा होगी, इतना मोटा स्केल बना देगा, जो किसका होगा? फेरस सल्फाइड का होगा, उसके ऊपर एक परत बना देगा। इसीलिए स्टील का जो है वो Corrosion नहीं होता फर्दर, क्योंकि स्केल फॉर्मेशन हो गया। स्केल फॉर्मेशन मतलब मोटा सा परत आ गया है, वो फर्दर Corrosion नहीं होने देगा, तो इसलिए जो है वो, वो बचा हुआ रहता है। अब अगर हम Dry Cl2 की रिएक्शन सिल्वर के साथ देखें, अब सिल्वर है उसको एक्सपोज कर दिया Cl2 से, तो वो क्या बना देगा? AgCl। AgCl भी क्या है? प्रोटेक्टिव क्लोराइड बन जाता है सरफेस पर। और अगर हम टिन की रिएक्शन देखें Cl2 के साथ, अब देखिए मेटल पर डिपेंड कर रहा है, यहाँ सिल्वर की रिएक्शन है क्लोराइड के साथ, जहां पर AgCl की जो लेयर बनेगी वो प्रोटेक्टिव होगी, वो फर्दर Corrosion नहीं होने देगी। जबकि Cl2 क्या करेगा, Cl2 chlorine क्या करेगा, टिन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, SnCl4। अभी SnCl4 क्या है, ये वोलेटाइल होता है नेचर में। अब देखिए आपको पुराना रिकॉल करिए, आपने पढ़ा था कि अगर फिल्म, फिल्म है, फिल्म क्या होगी, अगर वोलेटाइल होगी, अगर वोलेटाइल होगी तो क्या होगा, Corrosion कंटिन्यू होगा, होता जाएगा होता जाएगा। तो इसलिए ये देखिए ये मेटल पर डिपेंड कर रहा है कि गैस तो सेम है, लेकिन मेटल पर डिपेंड कर रहा है कि जो, जो लेयर है, जो, जो यहाँ पर क्लोराइड बन रहा है वो कैसा है, ये प्रोटेक्टिव टाइप क्लोराइड है, ये Corrosion नहीं होने देगा, और ये वोलेटाइल क्लोराइड है, ये Corrosion होने देगा। तो ये दूसरे जो गैसेस हैं वो भी Corrosion कर सकती हैं। अब अगर हम तीसरे तरीके का Dry और केमिकल Corrosion देखें तो वो क्या है, वो है Corrosion बाय लिक्विड मेटल। अब लिक्विड मेटल के साथ जो Corrosion है वो कहाँ हो सकता है, वो हो सकता है इंडस्ट्रीज में। इंडस्ट्रीज में कहाँ पर हो सकता है, जहां पर मेटलिक पाइप्स होते हैं। मान लीजिए मेटलिक पाइप्स हैं, वहां से कोई मोल्टन मेटल जा रहा है। अब ये मेटलिक पाइप बना हुआ है, जिंक का बना है मान लीजिए, और वहां से लिक्विड मरकरी पास कर रहे हैं, तो लिक्विड मरकरी क्या करेगी, अमलगम बना देगी उस मेटल के साथ जो कि पाइप में जुड़ा हुआ है। तो ये इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के दौरान होता है जनरली कि Corrosion थ्रू लिक्विड मेटल भी हो सकता है, लिक्विड मेटल रिएक्ट कर सकता है मेटलिक पाइप्स से और मेटलिक टाइप की चीजों से, और क्या बना सकता है, एक नया कंपाउंड बना सकता है, और यानी वो मेटलिक पाइप जिस मेटल का था उसको खत्म करके कुछ नई चीज बन गई।
तो इसको Corrosion का मतलब क्या होता है, नई चीज बन सकती है या फिर पुरानी चीज खत्म हो सकती है। तो ये दोनों चीज Corrosion कहलाएँगी, किसी तरीके से उसको खत्म कर दिया। तो अगर हम इस, इस टॉपिक को यहीं पर अगर हम, अ, जिस्ट इसका देखें तो अभी मैंने एक ही मेथड आपके साथ डिस्कस किया है थ्योरी, उसके बाद मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको, अ, और थ्योरीज डिस्कस करने वाली हूँ। तो इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, अगर हम कंक्लूड करें तो हमने पढ़ा अबाउट Corrosion। Corrosion क्या है, तो Corrosion क्या है, Corrosion है simple is the deterioration, decaying, disintegration, eating away और deterioration of metal by exposure to the environment through chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस। और इसका हमने देखा जो Corrosion है वो कितने तरीके का होता है, Corrosion होता है कितने तरीके का होता है, वो होता है तीन तरीके की थ्योरीज उसके लिए अप्लाई की जा सकती हैं, और वो थ्योरीज हैं wet theory, Dry theory and acid theory. जिसमें से हमने जो कवर की है वो है Dry theory। Dry theory और chemical theory का मतलब है जहाँ पर तीन तरीके के मेथड्स आपने देखे और वो तीन मेथड्स क्या थे, Corrosion by oxygen, by other gases and by liquid metal. अगर जो है Corrosion ऑक्सीजन के थ्रू होगा तो ऑक्साइड लेयर बनाएगा। ऑक्साइड लेयर कई तरीके की हो सकती है। ऑक्साइड लेयर हो सकती है, आ, क्या हो सकती है, स्टेबल हो सकती है, अनस्टेबल हो सकती है। अगर स्टेबल अनस्टेबल होगी तो फर्दर Corrosion नहीं होगा। अगर वोलेटाइल या पोरस होगी तो फर्दर Corrosion होगा। Corrosion बाय अदर गैसेस भी हो सकता है, जैसे क्लोरीन से आपने देखा सिल्वर और टिन का, तो जो, जो लेयर बनेगी वो क्लोराइड की बनेगी। वो क्लोराइड की लेयर कैसी है उस पर डिपेंड करेगा फर्दर Corrosion। और तीसरा आपने देखा कि लिक्विड मेटल भी अफेक्ट कर सकता है किसको, मेटल के Corrosion को। तो इसके बाद जो नेक्स्ट सीरीज हम देखने वाले हैं इसकी, वो हम देखेंगे next theory, that is wet और इलेक्ट्रोकेमिकल और गैल्वेनिक थ्योरी ऑफ Corrosion।